दिल्ली विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद तमाम नेताओं के बयान सामने आने लगे हैं। तो ऐसे में muzaffarnagar की बागपत सीट से भाजपा विधायक Vikram Saini कहां पीछे रहने वाले हैं। विधायक ने दिल्ली में आपकी जीत पर कहा कि दिल्ली में बेईमानों और झूठ बोलने वालों की सरकार बनी है। दिल्ली की जनता ने विकास पुरुष मोदी को नकार दिया। भाजपा ने जो देश के लिए काम किए उसे भुलाकर दिल्ली में बेईमानों की सरकार बनाई है। दिल्ली की जनता को बाद में पछताना पड़ेगा, लेकिन भाजपा दिल्ली की जनता के द्वारा दिए गए नतीजों को स्वीकार करती है।
और BJP का बिल्कुल ही सुपड़ा साफ हुआ है।
वहाँ आम आदमी की सरकार नहीं बनी, वहाँ पर बेईमानों की सरकार बनी है, वहाँ झूठ बोलने वालों की सरकार बनी है, वहाँ फ्री बिजली देने वालों की सरकार बनी है। देश के जो हित की बात करने वालों को हरवा दिया नरेंद्र मोदी जी ने, भाजपा की सरकार ने जो देश के लिए काम किए उनको लोगों ने भुला दिया। ये लोग आगे पछताएंगे। हम फिर भी सरकार ने जो निर्णय लिया है हम उसका एक तरह से सम्मान करते हैं।
विधायक साहब, कहीं ना कहीं हम आम आदमी पार्टी ने दिल्ली की जनता को बहुत सुविधाएं दी, जैसे बसों में फ्री देना, बिजली पानी सब कुछ फ्री देना, तो क्यों BJP सरकार ने ऐसा क्यों नहीं करा?
सड़कें टूटी पड़ी वहाँ पर, फ्री फ्री दे दिया, बाद में चिल्लाएंगे लोग। बाद में जब बिल बढ़कर आएंगे, कहाँ से केजरीवाल कहाँ से देंगे भाई? उन्हें घर में नोट बनाने की मशीन है क्या? कोई पेड़ ऐसा है क्या जो पैसे झड़ते हों वहाँ से? सब जनता के बीच से ही तो निकाल लेंगे ना वे। ज़्यादा टैक्स लगेगा, विकास कार्य नहीं होंगे, बस फ्री बिजली चलाओ जाओ, वाईफाई फ्री इस्तेमाल करो जाओ, बाकी विकास होंगे नहीं।
अच्छा विधायक साहब, आज जनपद में नगर हरदोई शिव चौक पर आम आदमी पार्टी ने एक प्रदर्शन किया हर्षोल्लास का, पार्टी जीतने का। उन्होंने कहा कि अब दिल्ली हुई हमारी, अब UP की बारी।
UP में तो भैया यहाँ पर आप क्या कोई भी BJP के अलावा जीत नहीं सकता। यहाँ के लोग देशभक्त हैं। Uttar Pradesh के जो देहात है ना, उनके दिमाग में देशभक्ति है, उनके दिमाग में हिंदुत्व है, उनके दिमाग में देश को आगे बढ़ाने की एक सोच है।
जी जी जी
यहाँ फ्री खाने वाले नहीं हैं।
जी
हमारा किसान कभी मांग करता है क्या फ्री बिजली दो?
जी
हमारे गांव के कभी लोग फ्री की बात नहीं करते।
जी।
हमारे गांव के लोग कहते हैं हम बिल देंगे, हम बिल देंगे तब इस्तेमाल करेंगे। ईमानदार लोग हैं हमारे, ईमानदार वहाँ के लोग भी हैं, लेकिन लालच में आ गए।
ऐसा पहली बार नहीं कि Vikram Saini ने विवादित बयान दिया हो। BJP विधायक Vikram Saini पहले भी विवादित बयान देकर चर्चाओं में रह चुके हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए muzaffarnagar से फलकुमार पंवार की रिपोर्ट।